इकौना इलाके के बीरपुर उपकेंद्र पर छह दिवसीय प्रशिक्षण के समापन के अवसर पर प्रमाण पत्र का किया गया वितरण। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के बीरपुर उपकेंद्र का मामला, जहां पर राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत चयनित एजुकेटर का छह दिवसीय प्रशिक्षण संपन्न कराया गया, जिस, जिसके समापन पर H E O Abdul Hannan, doctor Anil Tripathi, Nazim Khan counsellor के द्वारा प्रमाण पत्र का वितरण किया गया। प्रमाण पत्र पाकर प्रशिक्षण कर रहे लोगों के चेहरों पर मुस्कान दिखाई पड़ी। आपको बता दें, यहाँ पर छह दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसका प्रमाण पत्र आज वितरित किया गया। भिनगा इलाके के भंगहा मोड़ के पास पुलिस व निगरानी टीम के सदस्यों ने चलाया वाहन चेकिंग अभियान। आ जा रहे वाहनों की बारीकी से ली तलाशी। श्रावस्ती जनपद का मामला, जहां पर उच्च अधिकारियों के दिशा निर्देश पर विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर गुजर रहे वाहनों की बारीकी से तलाशी ली जा रही है। निगरानी टीम के सदस्यों व महिला पुलिसकर्मी दिव्या सिंह की मौजूदगी में यहां पर वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान भिनगा बहराइच मार्ग पर गुजर रहे वाहनों को रोककर उन वाहनों की बारीकी से तलाशी ली गई, साथ ही उनके नाम पता और वाहन नंबर भी नोट किए गए। श्रावस्ती जनपद के भिनगा बहराइच मार्ग का मामला, जहां पर पुलिस ने निगरानी टीम के सदस्यों के साथ पहुंचकर वाहनों की तलाशी ली। इकौना इलाके के टड़वा महंत में पहुंचकर सपा प्रत्याशी असलम रायनी ने चौपाल लगाकर लोगों से मांगा जनसमर्थन। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के टड़वा महंत का मामला, जहां पर सपा प्रत्याशी असलम रायनी ने चौपाल लगाकर लोगों से जनसमर्थन मांगा। एक बार फिर समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने के लिए लोगों को प्रेरित करते हुए सरकार द्वारा जारी घोषणा पत्र के बारे में लोगों को जानकारी दी। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के टड़वा महंत की ये तस्वीरें हैं, जहां पर पहुंचकर सपा प्रत्याशी असलम रायनी ने चौपाल लगाकर लोगों को इकट्ठा कर जन समर्थन मांगा और विकास के वादे किए। विधानसभा चुनाव 2022 को सकुशल संपन्न कराने हेतु पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य द्वारा सभी प्रभारी निरीक्षक थाना अधीक्षकों के साथ पुलिस लाइन सभागार में की गई समीक्षा बैठक, दिए गए आवश्यक दिशा निर्देश। इस दौरान अपर पुलिस अधीक्षक के सी गोस्वामी सहित क्षेत्राधिकारी नगर अतुल चौबे व क्षेत्राधिकारी इकौना महेंद्र पाल शर्मा आदि मौजूद है, जिनकी मौजूदगी में सभी थाना प्रभारी व निरीक्षक के साथ समीक्षा बैठक की गई तथा आगामी चुनाव को सकुशल संपन्न कराने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए।
श्रावस्ती जनपद का मामला, जहां पर पुलिस अधीक्षक चुनाव को लेकर काफी सतर्क हैं और लगातार बैठकों तथा निरीक्षण का दौर जारी है।